आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question is, इस क्वेश्चन में बेसिकली हमें कुछ statements दी गई हैं जो कि हमें P और Q के बीच का रिलेशन बता रही हैं। इनके बेसिस पे हमें इन स्टेटमेंट को एनालाइज करना है और बताना है कि conclusions करेक्ट है कि नहीं। सो प्रोसीड करते हैं। तो पहला स्टेटमेंट है P dollar Q means P is not smaller than Q। तो यहाँ पर हमें क्या गिवन है कि P dollar Q, P dollar Q, इसका क्या मतलब है कि P जो है वो Q से छोटा नहीं है, right? That means P is either greater than और equals to Q, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, P at the rate Q। P at the rate Q means P is neither smaller than nor equal to Q, कि P ना तो Q से छोटा है ना ही Q के इक्वल है। तो इसका मतलब क्या हुआ, P is greater than Q। Next क्या है हमारे पास, that is P hash Q। P hash Q means P is neither greater than nor equal to Q, कि P ना तो Q से बड़ा है ना ही Q के इक्वल है। इसका मतलब क्या हुआ, Q is greater than P, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमें गिवन है P delta Q। तो P delta का Q का क्या मतलब है, P is neither greater than nor smaller than Q। P ना तो Q से बड़ा है ना ही Q से छोटा है। इसका मतलब P और Q क्या है, बराबर है, ठीक है। आगे हमें क्या गिवन है, P star Q। P star Q means P is not greater than Q, कि P जो है वो Q से बड़ा नहीं है, P is not greater than Q, that means Q is either greater than और equals to P, ठीक है। सो ये हमारे पास सारे सिंबल्स कवर हो गए। तो अब हम अपने स्टेटमेंट पे चलते हैं। तो स्टेटमेंट में हमें क्या गिवन है, that is N delta B, N delta B. Next हमें गिवन है B dollar W, then हमें गिवन है W hash H, then H star M। तो अब हमें क्या करना है कि जो सिंबल्स है ना इनको इनसे रिप्लेस करना है, ठीक है। अब यहाँ पे डेल्टा का क्या मतलब है, डेल्टा का मतलब है that is N is equals to B, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या गिवन है, डॉलर। तो डॉलर का मतलब क्या हुआ, that is B is either greater than और इक्वल्स टू W। Next है हैश, हैश का क्या मतलब है, that is H is greater than W। Next क्या है हमारे पास, स्टार। तो स्टार का क्या मतलब है, that is M is either greater than और इक्वल्स टू एच, ठीक है। तो यहाँ से अब हम अपना स्टेटमेंट बिल्ड करते हैं। तो इन दोनों में देखो बी कॉमन है तो बी ले लिया और इसके साथ हम इसके रिलेशंस शो कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या गिवन है, H is greater than W and M is either greater than और equals to H ठीक है? तो यहाँ से अब हमारा स्टेटमेंट बिल्ड हो गया तो conclusions पे आते हैं। तो पहला कंक्लूजन है M at the rate W तो पहला है हमारे पास M at the rate W तो एट द रेट का क्या मतलब है? That means at the rate का मतलब है P is greater than Q तो यहाँ पर हमारे पास आ गया M is greater than W तो हम कैसे चेक करेंगे कि M जो है वो W से बड़ा है कि नहीं? राइट right? हमें ये चेक करना है। अब देखो, यहाँ पर हमारे पास क्या है? इधर ग्रेटर देन M और W के बीच का अगर हम रिलेशन देखें यहाँ पर तो हमारे पास ये रिलेशन है, ठीक है? तो इस वाले केस में दो कंडीशंस है यहाँ पर, इधर ग्रेटर देन और इक्वल्स टू तो यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा? अगर हम ग्रेटर का कंडीशन लेते हैं, m is greater than h, h is greater than w, और हमारे पास दूसरा हो गया m is equals to h, h is greater than w तो इस केस में हमारे पास क्या आ गया? M जो है हमारा हायर प्रायोरिटी पे है, यानी m जो है इन दोनों से बड़ा है, तो m is greater than w, यहाँ से हमारे पास ये आया। अगर m और h इक्वल होते हैं तो यानी हम यहाँ पे लिख सकते हैं m, m is greater than w तो यहाँ पे दोनों केस में हमारे पास क्या आ रहा है? M is greater than w that means ये कंक्लूजन हमारा करेक्ट है। एक तो ये रास्ता होता है देखने का, दूसरा क्या होता है कि जो ग्रेटर का साइन है इसको हम एक गेट की तरह समझें, जिसकी साइड ये ओपन है ये हो गया हमारा ओपन गेट, और जिसकी साइड ये क्लोज है ये हो गया हमारा क्लोज गेट। तो हमें करना क्या है, ओपन गेट से क्लोज गेट की ओर जाना है, यानी हमें M से W पे जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर गेट क्या है, ओपन, तो M से हम H पे आ गए, गेट ओपन है तो H से हम W पे आ गए, तो यानी कि कंक्लूजन हमारा करेक्ट है, ठीक है। साथ में अगर ये रिलेशन हो तो इसे वेरीफाई कर लेंगे। नेक्स्ट हमें क्या गिवन है, सेकेंड है हमारे पास H at the rate. So अब रिलेशन है हमारे पास H at the rate N, H at the rate N. तो एट द रेट का क्या मतलब है, एट द रेट मीन्स कि यहाँ पर हमने एट द रेट ही देखा था, H is greater than N, तो हमें ये चेक करना है कि क्या H N से बड़ा है, तो यानी हमें पहले H से N पे जाना है, ठीक है। तो अब हमारा H का यहाँ पर, N हमारा यहाँ पर है, तो गेट क्या है, ओपन है, तो H से हम W पे आ गए, यहाँ पे गेट क्लोज है यानी हम आगे जा ही नहीं सकते, तो यानी ये कंक्लूजन हमारा गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अगला है that is W delta N, third one is W delta N. तो डेल्टा का क्या मतलब है, यहाँ पे चेक कर लेते हैं। डेल्टा माने इक्वल्स टू, ठीक है। तो हमें ये चेक करना है कि क्या W और N जो है इक्वल है, तो देखो W हमारा यहाँ पर है, N हमारा यहाँ पर है। अब इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या है, N is equals to B and it is greater than equals to W, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारे पास यहाँ पर दो कंडीशन आ गई फिर से, तो यहाँ से हमारे पास होगा या तो n is equals to B and B is equals to W, या तो हमारे पास होगा n is equals to B and B is greater than W, ये केस होगा।
अब देखो एन और बी जो है ये बराबर है, तो यहाँ पर हमारे पास एन आ गया, तो इस केस में हमारे पास आ गया n is greater than W। लेकिन हमारी जो कंक्लूजन है हमें कह रही है कि W और एन जो है ना बराबर होनी चाहिए, तो यहाँ तो हमारे पास ग्रेटर आ रहा है, यानी ये कंक्लूजन हमारा गलत है, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या गिवन है, W हैश एन। तो फोर्थ केस में हमें गिवन है W हैश एन, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं that is fourth one is W hash N। अब हैश का क्या मतलब है, हैश का मतलब है कि that is Q is greater than P। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, N is greater than W, N is greater than W। तो यानी कि अब हमारे पास ये कंडीशन है N is greater than W और यहाँ पर क्या है इक्वल की, तो यानी ये दोनों जो कंडीशंस हैं हमारी एक साथ तो फुलफिल नहीं हो सकती, या तो W और N इक्वल होंगे या तो N जो है वो W से बड़ा होगा। तो ये इन दो इस केस में क्या पॉसिबल है, ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री कंडीशन है, तो इस केस में ये पॉसिबल है कि n is either greater than और इक्वल्स टू W, या तो बड़ा होगा या तो इक्वल होगा, दोनों पॉसिबल नहीं है, यानी दोनों में से कोई एक कंक्लूजन हमारा ट्रू हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन देखते हैं, तो ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो हमारा इसमें से कौन सा कंक्लूजन एकदम करेक्ट आया, फर्स्ट हमारा करेक्ट आया, ठीक है, और हमारे पास थर्ड और फोर्थ में से कोई एक हमारा करेक्ट होगा, तो यानी सेकंड हमारा एकदम गलत है। तो ऑप्शन चेक करते हैं, ओनली फर्स्ट इज ट्रू, तो फर्स्ट तो हमारा ट्रू है ही, लेकिन थर्ड और फोर्थ भी है। Only third is true, only fourth is true, only either third और fourth is true, only either third और फोर्थ और and first are true. That is option E will be the right answer. Only the third or fourth and first are true. ठीक है, थैंक यू.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।